प्रेग्नेंसी के समय महिलाओं को खुद के शरीर का और अपने पेट में पल रहे बच्चे का और भी ज्यादा ख्याल रखना पड़ता है प्रेग्नेंसी का वक्त महिलाओं के लिए काफी नाजुक होता है प्रेगनेंसी के दौरान महिला की एक छोटी से गलती भी पेट में पल रहे बच्चे को बहुत ज्यादा नुकसान पहुचा सकती है इसलिए हमेशा प्रेगनेंसी के समय हर महिला को अपना ख्याल रखना चाहिए बहुत सारी महिलाओं को पता होता है कि प्रेगनेंसी के समय कैसा भोजन खाना चाहिए और कैसा भोजन नहीं खाना चाहिए क्योंकि ज्यादा तर मही लाओं को नहीं पता होता है कि प्रेग्नेंसी के दौरान कैसे सोना चाहिए और किस तरह से सोने से प्रेग्नेंसी में महिलाओं को नुकसान होता है इसलिए आज हम आपको बताने जा रहे है कि प्रेग्नेंसी में महिला को सोते समय कौन सी गलतिया नहीं करनी चाहिए पीट के बल सोने की गलती प्रेगनेंसी में महिलाओं को पीट के बल नहीं सोना चाहिए प्रेगनेंसी के समय गर्भाशे का पूरा भार पीट के शिरा पर पड़ता है शिरा यानी की जो महिला के शरीव के निचले हिस्से से खुन को आपके हृदय तक पहुंचाती है प्रेग्नेंसी के दौरान महिलाओं को दाई तरफ भी नहीं सोना चाहिए. अगर महिला को पीच के बल या पेट के बल सोने की आदत है उससे कई ज्यादा अच्छा ये है कि महिला दाई तरफ ही सोना चाहिए, लेकिन फिर भी प्रेग्नेंसी में महिला को दाई तरफ सोना ज् बाइंग तरफ सोना है बहतर फ्रेग्नेंसी के दौरान महिलाओं को बाइंग तरफ सोना चाहिए बाइंग तरफ सोना महिला और महिला के पेट में पल रहे बच्चे दोनों के लिए फाइडेमंग माना जाता है बाई तरफ सोने से महिला और महिला के पेट में पल रहे बच्चे के शरीव में खून का वहाव सही तरीके से होता है जिसके कारण से पेट में पल रहे बच्चे को भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन और पोशन मिल पाता है प्रेगनसी के समय बाइं तरफ सोने से महिला के शरीर के अंद्रूनी अंडों में भी कम दबाब परता है और पेप में पल रहा बच्चा भी सुरक्षित और स्वस्थ रहता है इसी लिए प्रेगनसी के दौरान महिलाओं को बाइं तरफ सोना चाहिए अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कॉमेंट और शेय कीजिए ऐसी ही और रोचक खबरें देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यू